आज हम चीन के भीतर कुछ गंभीर समस्या के बारे में जानने जा रहे हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि चीन बुलेट ट्रेन की तरह बढ़ रहा है, लेकिन चीन में कुछ गंभीर समस्याएँ हैं। जैसे गरीबी, एक रिपोर्ट के अनुसार चीन में गरीबी मुख्य रूप से ग्रामीण गरीबी को संदर्भित करती है और विश्व बैंक की रिपोर्ट के अनुसार लगभग 100 मिलियन से अधिक चीनी लोग बेसहारा रहते हैं और डॉलर एक दिन से कम पर रहते हैं। प्रोवर्टी के बाद कैपिटल पनिशमेंट देखें। चीन अपनी कठोर सजा के लिए जाना जाता है और जब मृत्युदंड की बात आती है, जो घातक इंजेक्शन या गोली मारकर दी जाती है। हम चीन के आपराधिक प्रक्रियात्मक कानून के माध्यम से समझ सकते हैं कि चीन का कानून कैसे निष्पादन के बारे में विशिष्ट है, जिसे अनुच्छेद दो सौ बावन के तहत निष्पादन प्रोटोकॉल परिभाषित किया गया है। मौत की सजा को गोली मारने या इंजेक्शन के माध्यम से निष्पादित किया जाएगा। ह्यूमन राइट रिपोर्ट के मुताबिक चीन ने बाकी दुनिया के मुकाबले चार गुना ज्यादा मौत की सजा दी है। संख्या में जाएं तो 1770 के आसपास कैदियों पर गोली चलाकर फांसी की सजा दी जाती है। वायु प्रदूषण भी एक बड़ी समस्या है। औद्योगिकरण और बेतरतीब शहरी नियोजन प्रदूषण की तीव्रता समझती है, यह प्रदूषण मौसम तंत्र को कैसे प्रभावित करता है। उदाहरण के लिए, जब जेट धाराएं चीन में प्रवेश करती हैं, इसने सभी वायु प्रदूषण को उत्तरी कैलिफोर्निया और सैन फ्रांसिस्को तक पहुंचाया। इससे पता चलता है कि पर्यावरणीय गिरावट मानव को ही प्रभावित करती है और इसे ग्रह को बचाने के लिए सामूहिक प्रयास की आवश्यकता है। अवरुद्ध साइटें। चीन में अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का हनन है क्योंकि इंटरनेट सेंसरशिप की नीति के तहत लगभग 3000 वेबसाइटों को ब्लॉक कर दिया गया है। इसलिए लोगों को निर्देश दिया जाता है कि वे केवल निर्धारित वेबसाइटों तक ही पहुंचें। उदाहरण के लिए फेसबुक, यूट्यूब, गूगल आदि पर प्रतिबंध लगा दिया है। कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी को दबाएं। अगला, चीन में गुफा निवासी। ग्लोबल मीडिया के अनुसार चीन के शानक्सी प्रांत के लोग इसकी झरझरा मिट्टी के लिए जाने जाते हैं और लोग रहने के लिए गुफाएं खोदते हैं।
संयुक्त राष्ट्र मानव आवास कार्यक्रम की रिपोर्ट के अनुसार चीन में गुफाओं में रहने वालों की संख्या 35 मिलियन है। अगला घोस्ट टाउन है। चीन दुनिया का सबसे बड़ा आबादी वाला देश है, लेकिन फिर भी इसके पास कहीं और की तुलना में अधिक भूत शहर हैं। पैंसठ मिलियन से अधिक खाली घर हैं, क्योंकि ये घर इतने महँगे हैं कि चीनियों द्वारा वहन नहीं किए जा सकते। अगला गोबी रेगिस्तान बढ़ रहा है। पूरी दुनिया पर्यावरण और पारिस्थितिक असंतुलन की जांच पर काम कर रही है, लेकिन चीन के गोबी रेगिस्तान में अत्यधिक चराई, जल स्रोत की कमी और बड़े पैमाने पर वनों की कटाई के कारण विस्तार हो रहा है। दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं, यह जीवित मरुस्थल बन रहा है, जो हिमालय की तरह दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। आप क्या सोचते हैं मुझे कमेंट में बताएं। सब्सक्राइब करें।